नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देवांग और Cyber World में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं SQL Injection के टाइप्स के बारे में कि SQL Injection के कितने टाइप्स हैं, कौन-कौन से टाइप्स हैं और उन टाइप्स के बारे में हम डिटेल में आज जानने वाले हैं कि हर एक टाइप में क्या-क्या होता है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि ऐसी ही साइबर क्राइम, ethical hacking और cyber security से रिलेटेड आने वाली हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और जानते हैं SQL Injection के टाइप्स के बारे में।
तो चलिए दोस्तों, आ चुके हैं हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और अब हम जानते हैं SQL Injection के वेरियस टाइप्स के बारे में, कितने तरह के SQL Injection के टाइप्स है, हर एक टाइप के बारे में हम डिटेल में जानेंगे कि हर एक टाइप में क्या होता है और क्यों उसका नाम वैसे पड़ा है, उस टाइप का नाम वैसे पड़ा है, वो सब जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और यहाँ पे मैंने यहाँ पे लिख के रखा है कौन-कौन से टाइप्स हैं, कैसे कैसे टाइप्स है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे मैंने, मैंने लिखा है कि types of SQL injection. तो अगर हम types of SQL injection की बात करें तो सबसे पहला टाइप मेनली हम यहाँ पे कह सकते हैं कि थ्री टाइप्स हैं, in band SQL injection, inferential SQL injection या फिर जिसे हम कह सकते हैं कि blind SQL injection, और तीसरा है out of band SQL injection. अब इन बैंड SQL Injection है जिसमें दो सब टाइप्स हम कह सकते हैं, जिसे कि दो सब टाइप है, एक है error based SQL injection और दूसरा है union based SQL injection. दूसरा जो इन्फेरेंशियल या फिर जिसे हम blind SQL injection भी कहते हैं, उसमें भी दो सब टाइप्स हैं, जिसमें पहला है कि बुलियन बेस्ड SQL Injection यानी कि बुलियन SQL Injection भी हम उसे कह सकते हैं, और दूसरा है time based SQL injection, और लास्ट में आता है थर्ड टाइप जिसका नाम है out of band SQL injection. तो आज हम इन सब टाइप्स के बारे में डिटेल में जानने वाले हैं कि कौन सा टाइप क्या है, कैसे वर्क करता है, और जहां पे हो सकेगा मैं आपको उसको प्रैक्टिकली भी दिखाने की कोशिश करूंगा। और अगर दोस्तों आपको SQL Injection kya hai उसके बारे में जानना है तो मैंने उसके ऊपर पहले से एक वीडियो बना के रखा है जिसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं कि SQL Injection kya hai, कैसे वर्क करता है वगैरह वगैरह, मैंने सब समझाया हुआ है उस वीडियो में। तो हम इस वीडियो में सिर्फ SQL Injection के टाइप्स के बारे में डिटेल में जानेंगे। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं इन बैंड SQL Injection से। तो इन बैंड SQL Injection का मतलब ये होता है कि जो कोई अटैकर है जो वेब एप्लीकेशन के ऊपर अटैक कर रहा है, अगर वो एक सेम चैनल यूज कर रहा है जहां पे वेब एप्लीकेशन या फिर डेटाबेस सर्वर वेब एप्लीकेशन का रन हो रहा है, अगर वो सेम चैनल यूज़ करता है अटैक करने के लिए तो उसे इन बैंड SQL Injection कहा जाता है। अब इन बैंड SQL Injection के अंदर दो सब टाइप्स है, जैसे कि मैंने आपको बताया, एक error based SQL injection और दूसरा union based SQL injection. तो सबसे पहले जानते हैं error based SQL injection के बारे में। तो error based SQL injection क्या होता है कि मान लीजिए कोई अटैकर कोई वेब एप्लीकेशन पे अटैक कर रहा है, जहाँ पे वेब एप्लीकेशन अपने डेटाबेस के ऊपर जाके डेटा फैच करके ला रहा है और हमें वेब ब्राउजर पे उसे दिखा रहा है। तो मान लीजिए किसी अटैकर ने वहाँ पे आ, कोई मैलिशियस इनपुट डाल दिया, ठीक है, और अगर उस मैलिशियस इनपुट की वजह से उस वेब एप्लीकेशन को अपने डेटाबेस सर्वर के ऊपर से डेटा लाने में, यानी कि डेटा फैच करके हमें दिखाने में कोई एरर जनरेट हो रहा है, यानी कि कोई एरर आ रहा है, जिसकी वजह से जो हमारा वेब एप्लीकेशन है वो अगर डेटाबेस से डेटा फैच नहीं कर पा रहा है और एसक्यूएल का एरर दे रहा है हमें, तो उस कंडीशन में हम उसे error based SQL injection कहते हैं। यानी कि किसी अटैकर ने एक मैलिशियस इनपुट एंटर किया जिसकी वजह से डेटाबेस कनेक्शन में या फिर वेब एप्लीकेशन और डेटाबेस के बीच में कोई एरर क्रिएट हुआ, जिसकी वजह से वेब एप्लीकेशन जो है वो डेटाबेस के ऊपर से डेटा फैच करके नहीं ला पा रहा है और एरर क्रिएट हो रहा है एसक्यूएल का सिंटैक्स एरर या फिर कोई भी तरीके का एरर अगर जनरेट हो रहा है, तो उसकी वजह से अटैकर को पता चलता है कि यहाँ पे एसक्यूएल की क्वेरी को हम मैनिपुलेट करके अटैक जनरेट कर सकते हैं, इंजेक्शन अटैक परफॉर्म कर सकते हैं। तो अगर हम मान लीजिए यहाँ पे लाइव एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, तो यहाँ पर मैं कोई वेबसाइट ओपन कर लेता हूँ, पीएचपी करके जो भी होगी। हम यहाँ पे गूगल करते हैं PHP question mark ID equals to one, ठीक है। यहाँ पे जो भी वेबसाइट होंगी जो आईडी पैरामीटर्स यूज़ कर रही होगी लास्ट में, और अगर वो वल्नरेबल होगी, ये देखिए ये वेबसाइट मैं ओपन कर रहा हूँ, तो यहाँ पे देखिए ये, ये एक नॉर्मल सी वेबसाइट दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे जो आईडी पैरामीटर है तो आईडी वन इक्वल्स टू, यानी कि यहाँ पे आईडी वन अगर रन हो रहा है तो वो डेटाबेस के ऊपर से ये जो डेटा है वो सारा फैच करके ला रही है वेब एप्लीकेशन। अब यहाँ पे मान लीजिए हम कोई मैलिशियस इनपुट डाल रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए मैं यहाँ पे एपोस्ट्रोफ डाल रहा हूँ और यहाँ पे अगर मैं एंटर करता हूँ तो अगर ये एरर देगा, ये देखिए यहाँ पे माई का एरर दे रहा है, यहाँ पे लिखा है माई फैच एरे, ठीक है। तो क्योंकि ये एरर दे रहा है इसकी वजह से हमें पता चल रहा है कि यहाँ पे एसक्यूएल क्वेरी में कुछ गड़बड़ है, ये यहाँ पे प्रॉपर इनपुट सैनिटाइजेशन नहीं हुआ है, या फिर जो एरर है इसकी वजह से हम यहाँ पे error based SQL injection कर सकते हैं। यानी कि इस एरर की वजह से हमें पता चल रहा है कि हम यहाँ पे SQL Injection परफॉर्म कर पा रहे हैं, तो इसे हम कहेंगे error based SQL injection. तो ऐसे होता है error based SQL injection. अब बात करते हैं दूसरे टाइप के बारे में जिसका नाम है union based SQL injection. Union based SQL injection में क्या होता है कि अटैकर जो है वो एसक्यूएल स्टेटमेंट का, यानी कि जो एसक्यूएल स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज है उसका यूनियन एक मान लीजिए कीवर्ड होता है यूनियन करके, जिससे कि एक साथ मल्टीपल क्वेरीज, एक साथ एक के एक से ज़्यादा क्वेरीज हम डेटाबेस के ऊपर रन कर सकते हैं यूनियन की मदद से, ठीक है। तो मान लीजिए कि यहाँ पे अगर हम पुराने एग्जांपल पे आ जाए तो आईडी इक्वल टू वन यहाँ पे एक क्वेरी रन हो रही है, ठीक है। अगर इसके बाद हमें और कोई, यानी कि अटैकर को और कोई एक और क्वेरी रन करनी है, तो मान लीजिए उसने यूनियन लगा दिया और यहाँ पे दूसरी क्वेरी रन कर रहा है सिलेक्ट स्टार फ्रॉम करके कोई भी, मैं सिर्फ ही आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि ऐसे यूनियन का यूज होता है। तो ऐसे पहले ये क्वेरी रन होगी, उसके साथ यूनियन यानी कि उसके साथ साथ जो अटैकर ये यहाँ पे दूसरी क्वेरी डाल रहा है उसको भी रन करेगा और अपना डिजायर्ड आउटपुट पाएगा डेटाबेस के ऊपर से, तो उसे union based SQL injection कहा जाता है। यानी कि यहाँ पे हम एसक्यूएल जो क्वेरी लैंग्वेज है उसका एक यूनियन, उसका यूज करके अगर कोई अटैकर अटैक करता है एक साथ एक के एक से ज़्यादा क्वेरीज रन करके अपना डिजायर्ड आउटपुट वेब एप्लीकेशन से या फिर डेटाबेस से कोई डेटा निकाल के ला सकता है सक्सेसफुली, तो उसे union based SQL injection कहते हैं। अब जानते हैं इन्फेरेंशियल या फिर blind SQL injection के बारे में। तो यहाँ पे इन्फेरेंशियल या फिर blind SQL injection का सीधा सा मतलब होता है कि जहाँ पे वेब एप्लीकेशन में यूजर या फिर जो अटैकर है वो एक मेलिशियस इनपुट तो डाल रहा है, बट उसमें कोई एरर जनरेट नहीं हो रही है या फिर वहाँ पे वो यूनियन के जो क्वेरी है उसका यूज नहीं कर पा रहा है, बट जो भी वो मेलिशियस इनपुट एंटर कर रहा है, ठीक है, वेब एप्लीकेशन के अंदर जो भी मेलिशियस इनपुट अगर वो एंटर कर रहा है और उसकी वजह से वेब एप्लीकेशन के बिहेवियर में कोई चेंजेस आ रहे हैं। मान लीजिए कि अटैकर ने एक मेलिशियस इनपुट एंटर किया तो वो पेज जो वो जिसके ऊपर वो अटैक कर रहा है उस पेज का अगर स्ट्रक्चर चेंज हो रहा है या फिर जो डेटाबेस से डेटा वहां पे डिस्प्ले हो रहा है उसमें कुछ चेंजेस हो रहे हैं, और अगर उस बिहेवियरल चेंजेस को देखते हुए अगर कोई अटैकर उससे आगे अटैक परफॉर्म करने का ट्राई करता है तो उसे हम कहते हैं blind SQL injection, जहां पे उसे बैकग्राउंड में क्या चल रहा होता है, क्या क्वेरी चल रही होगी, ये सब ज़्यादातर पता नहीं रहता है और उसको एरर भी नहीं देता है, जिसकी वजह से कौन सा डेटाबेस ओएस चल रहा है सर्वर के ऊपर या फिर कौन सा वर्जन चल रहा है वो सब उसे पता नहीं चलता। सिर्फ उसे गेस वर्क करना पड़ता है वेब एप्लीकेशन के बिहेवियर के हिसाब से। कुछ डिफरेंट डिफरेंट उसे पेलोड्स एंटर करने पड़ते हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्वेरीज रन करनी पड़ती है वेब एप्लीकेशन के अंदर, जिससे कि वो बिहेवियरल चेंजेस जो होते हैं वेब एप्लीकेशन के उसकी मदद से समझ पाए कि ये आ, हम जो डिजायर्ड आउटपुट पाना चाहते हैं वो मिल सकता है कि नहीं मिल सकता है।
तो उससे बेसिकली हम blind SQL injection कहते हैं, जहाँ पे हमें सीधा एरर नहीं मिलता है कि यहाँ पे हम SQL Injection परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पे हमें हर एक वेब एप्लीकेशन के हर एक इनपुट फील्ड में या फिर हर एक मान लीजिए पैरामीटर्स पे जाके चेक करना पड़ता है कि हम यहाँ पे अगर कोई मेलिशियस इनपुट ट्राई कर रहे हैं, मेलिशियस इनपुट या फिर पेलोड एंटर कर रहे हैं अगर, तो उसकी वजह से उस वेब एप्लीकेशन के अंदर कोई बिहेवियर चेंज हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और अगर हो रहा है तो हम उसके बेस के ऊपर हम उसे अटैक करेंगे और, और जो डेटाबेस से डेटा निकालने की बात हो रही है वो हम कर सकते हैं। तो इसे हम इन्फेरेंशियल या फिर blind SQL Injection कहेंगे। उसमें भी दो टाइप्स हैं, बुलियन बेस्ड SQL Injection या फिर time based SQL injection. अब यहाँ पे बुलियन से आपको समझ में आ रहा होगा कि बुलियन वैल्यूज हम क्या कंसीडर करते हैं, या तो यस या तो नो। मान लीजिए कोई एक वेब एप्लीकेशन है जहाँ पे आ, कुछ डिफरेंट टाइप्स के इनपुट्स आपको करने हैं और उसके हिसाब से जो भी आप इनपुट करेंगे उसके हिसाब से आपको यस या नो में, यानी कि आपने जो वैल्यूज एंटर की है उसके हिसाब से आपको डेटाबेस से डेटा लाके फैच करके वेब एप्लीकेशन दिखाएगा या तो वो बताएगा कि ये डेटा हमारे पास नहीं है। हालांकि वहाँ पे कोई एरर शो नहीं करेगा, सिर्फ आपको उतना बताएगा कि ये डेटा हमारे पास है या फिर नहीं है। तो अगर है तो बुलियन वैल्यू हुई यस, और अगर नहीं है तो बुलियन वैल्यू हुई नो। तो उस बुलियन वैल्यू के हिसाब से हम जो इनपुट दे रहे हैं उसका जवाब या तो यस में होगा या तो नो में होगा, और उसके ऊपर से अटैकर उस बिहेवियरल चेंजेस को ऑब्जर्व करके, उस बिहेवियरल चेंजेस को नोटिस करके अपने हिसाब से डेटा बेस क्वेरी रन करेगा और डेटाबेस से डेटा निकालने का ट्राई करेगा। तो उसे हम बुलियन बेस्ड SQL Injection कहेंगे, जहाँ पे सिर्फ जो हम डेटा मांग रहे हैं वो या तो हमें मिलेगा या तो नहीं मिलेगा, उसके ऊपर से, उसके चेंजेस के ऊपर से हम समझेंगे कि यहाँ पे SQL Injection है या नहीं है, और अगर होगी तो हम उसे सक्सेसफुली अटैक करके एक्सप्लॉइट करेंगे। तो उसे हम कहते हैं बुलियन बेस्ड SQL Injection. अब time based SQL injection क्या होता है कि time based SQL injection में जो अटैकर रहता है वो अपनी क्वेरी रन करने के लिए कोई एक टाइम फ्रेम लगा देता है वेब एप्लीकेशन के अंदर, जहां पे अटैकर वेब एप्लीकेशन को कहता है कि अगर आप ये डेटा सर्च कर रहे हो, ठीक है, वेब एप्लीकेशन को कहता है कि आप अगर अपने डेटाबेस के ऊपर ये डेटा सर्च कर रहे हो और अगर आपको ये डेटा मिल रहा है या फिर वेब एप्लीकेशन अगर रन हो रही है और सक्सेसफुल रिस्पॉन्स आ रहा है, तो उस रिस्पॉन्स को आने में जो भी टाइम टाइम अटैकर ने डाला होगा, मान लीजिए उसने तीन सेकंड डाला, तो तीन सेकंड वेट करने के बाद ही वो जो रिस्पॉन्स है, यानी कि डेटाबेस से जो रिस्पॉन्स आया है वो अब हमारे वेब ब्राउज़र के ऊपर, यानी कि अटैकर के वेब ब्राउज़र के ऊपर डिस्प्ले होगा। तो यहाँ पे टाइम बेस में बेसिकली फंडा ये होता है, अटैकर जो होता है वो अपनी क्वेरी के अंदर एक टाइम फ्रेम सेट कर देता है कि अगर मेरी ये जो क्वेरी है वो सक्सेसफुल रन होगी तो उसका रिस्पॉन्स जो है वो इतनी सेकंड के बाद हम मुझे डिस्प्ले होना चाहिए। तो यहाँ पे होता क्या है कि अगर जो सक्सेसफुली उसकी क्वेरी रन हो रही होगी डेटाबेस के ऊपर और सक्सेसफुल रिस्पॉन्स आ रहा होगा वेब एप्लीकेशन के ऊपर, तो उसने जो टाइम दिया है, यानी कि मान लीजिए तीन सेकंड या पाँच सेकंड दिए है, उसके बाद ही वो रिस्पॉन्स आएगा। पाँच सेकंड वेट करने के बाद ही जो वेब एप्लीकेशन है वो रिस्पॉन्स करेगी। और अगर अटैकर ने जो क्वेरी वहाँ पे रन की है वो अगर सक्सेसफुल रन नहीं होती है, यहाँ पे वहाँ पे अगर SQL Injection वल्नरेबिलिटी नहीं है, तो वो तुरंत ही उसे उस पाँच सेकंड या तीन सेकंड जो भी अटैकर ने डाली है उसके लिए वेट नहीं करेगा, बल्कि तुरंत ही वो रिस्पॉन्स डिस्प्ले कर देगा। तो ऐसे ही time based SQL injection होता है, जहाँ पे अटैकर टाइम फ्रेम जितनी डालता है, अगर उतने टाइम वेट करने के बाद अगर रिस्पॉन्स आता है तो वहाँ पे माना जाता है कि SQL Injection हो सकता है। वहाँ पे अटैकर फर्दर एक्सप्लॉइट का ट्राई करता है और डेटाबेस से डेटा निकालने का ट्राई करता है। और अगर अटैकर ने जो भी टाइम फ्रेम डाली है उसके लिए अगर वेब एप्लीकेशन वेट नहीं कर रहा है, सीधा ही रिस्पॉन्स दे रहा है, मान लीजिए तीन सेकंड के लिए वेब एप्लीकेशन वेट नहीं कर रहा है, तुरंत ही रिस्पॉन्स दे दे रहा है, तो वहाँ पे हो सकता है कि SQL Injection attack परफॉर्म नहीं हो सकता है या फिर वहाँ पे SQL Injection वल्नरेबिलिटी नहीं हो सकती है। तो यहाँ पे इन्फेरेंशियल या फिर blind SQL Injection में पूरा खेल होता है ब्लाइंडली उस वेब एप्लीकेशन के बिहेवियर को ऑब्जर्व करके उसे फर्दर एक्सप्लॉइट करने का। यहाँ पे हमें कोई भी एरर नहीं मिलती है जिसे कि हम तुरंत ही देख पाए कि यहाँ पे SQL Injection वल्नरेबिलिटी हो सकती है, तो यहाँ पे हम एक्सप्लॉइट करने का ट्राई कर सकते हैं। ऐसा नहीं होता। यहाँ पे हमें वेब एप्लीकेशन के बिहेवियर को अपने क्वेरी के हिसाब से समझना पड़ता है कि हम जो क्वेरी डाल रहे हैं वो हमें सक्सेसफुली उतने बुलियन वैल्यूज़ पे या फिर या, या, यानी कि यस या नो में मिल रही है, या फिर हम जो टाइम फ्रेम डाल रहे हैं उसके हिसाब से हमें रिस्पॉन्स मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, उस बेसिस पे हमें आगे SQL Injection जो अटैक होता है वो परफॉर्म करना होता है और फाइंड करनी होती है कि वहाँ पे वल्नरेबिलिटी है या नहीं है। तो दोस्तों अब last but not the least जो SQL Injection का टाइप है वो out of band SQL injection है। तो out of band SQL injection का मतलब ये होता है कि जो अटैकर है वो सेम चैनल पे रह के उस वेब एप्लीकेशन के सेम चैनल पे रह के वहाँ पे अटैक नहीं करता है, वो एक डिफरेंट चैनल में होता है और वहाँ से अटैकर जो है वो वेब एप्लीकेशन के ऊपर अटैक कर रहा होता है। तो ये सारे थे SQL Injection के टाइप्स। अगर मैं एक बार आपको फिर से रिपीट कर दूं कि कौन-कौन से मेन टाइप्स हैं, तो वहाँ पे है in band SQL injection, inferential या फिर blind SQL Injection और out of band SQL injection. यहाँ पे इन बैंड SQL Injection के अंदर दो सब टाइप्स है जो कि है error based SQL injection और union based SQL injection. और इन्फरेंशियल यानी कि blind SQL injection में फर्दर दो दो सब टाइप्स हैं जो कि है बुलियन SQL Injection और time based SQL injection. तो आई होप कि आपको SQL Injection के सारे टाइप्स के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा।
तो दोस्तों इसी के साथ आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको SQL Injection के सारे टाइप्स के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा, बहुत कुछ नया जानने को, बहुत कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखकर SQL Injection के टाइप्स के बारे में सीख सके, कुछ नया जान सके। और अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल या फिर कमेंट या फिर कोई भी सजेशन है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो इसी के साथ दोस्तों मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में ऐसे ही साइबर क्राइम, ethical hacking या फिर cyber security से रिलेटेड एक और नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, take care and as always be aware, connect with care.